जय राम, जय सिया राम, jay ho Bagheshwar Dham Sarkar. मेरे प्यारे सभी भक्तों, यदि आप भी पैसों के पीछे भागते हैं लेकिन आपके जीवन में पैसा आता नहीं, बहुत मेहनत करते हैं उसके बावजूद भी आपके जीवन में पैसा नहीं आता है, आपके घर में खर्चे ही खर्चे हैं, पैसा बचत नहीं हो रहा है, कोई धंधा करते हैं, कोई व्यापार करते हैं, कोई भी काम करते हैं, उसके बावजूद भी आप गरीबी से झेल रहे हैं, कर्ज की समस्या लगी हुई, आपकी आर्थिक स्थिति बिल्कुल ही कमजोर हो गई, आपका जीवन बिल्कुल ही संकट में पड़ गया, ऐसा लग रहा है कि मेरे जीवन में कभी माता लक्ष्मी का वास नहीं होगा। तो आज के इस वीडियो में आप लोग ध्यान से पूरा अंत तक बने रहेगा। आज के इस वीडियो में जो कुछ भी उपाय बताए जाएंगे बहुत ही कारगर उपाय हैं, इसलिए आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में जो कुछ भी उपाय बताए जाएंगे ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ही बताए जाएंगे और बहुत ही कारगर उपाय है। 105% की मैं गारंटी देता हूं। यदि आप भगवान पर भरोसा करके यदि आप इन उपायों को करते हैं तो एक सौ पाँच परसेंट की गारंटी है कि आपको अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता। आपके जीवन में जो धन संबंधी समस्याएं चल रही हैं सभी प्रकार से छूट जाती है। वैसे सभी लोग तो पैसा कमाना ही चाहते हैं और पैसा कमाने के लिए लोग दूर दूर तक देश विदेश चले जाते हैं, उसके बावजूद भी उनके घर में आर्थिक समस्याएं बने ही बने रहती है। एक एक रोग लगे रहते हैं, घर में समस्याएं लगे रहती हैं, उनको असफलता ही असफलता का सामना करना पड़ता है। धन संबंधी समस्या हमेशा तो बनी रहती है। आखिर यदि आप भी इस प्रकार के समस्याओं से घिरे हुए हैं तो आज के वीडियो बिल्कुल आप ही लोगों के लिए। मेहनत करने के बावजूद भी यदि आपको सफलता नहीं मिल पा रही है तो इन कुछ कारगर उपायों को कर लीजिएगा जो आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हंड्रेड परसेंट है, कारगर उपाय है। बस कुछ उपायों को यूं ही आंख बंद करके कर लीजिएगा, भगवान को आपके ऊपर कृपा बरसानी ही पड़ेगी तथा माता लक्ष्मी को आपके घर में आने से कोई नहीं रोक सकता, उन्हें तो आना ही पड़ेगा। इसलिए मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप bagheshwar baba के भक्त हैं तो कम से कम वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा साथ में मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो चलिए हम लोग एक एक उपायों को जान लेते हैं, आखिर वे कौन से कारगर उपाय हैं जो आपको karonpati बनने से नहीं रोक सकते हैं। पहला नंबर का उपाय है लक्ष्मी जी के। आपके घर में माता लक्ष्मी का चित्र होगा या छोटी सी मूर्ति होगी। यदि आपके घर के बगल में यदि माता लक्ष्मी की मूर्ति होगी तब तो और अच्छा है। तो आपको दोनों जगह पर यदि बगल में है तब तो और बेहतर है, नहीं बगल में है, कहीं पर अगल अगल बगल पड़ोस में नहीं है, गांव में आपके नहीं है, आपके मोहल्ले में नहीं है, तो आ इस, आप इस उपाय को अपने घर पर ही कर लीजिएगा। माता लक्ष्मी का छोटा सा मूर्ति तो अवश्य ही होगा, जैसा कि दीपावली के दिन सभी लोग अपने घर में मूर्ति प्रतिस्थापित करते हैं। तो माता लक्ष्मी के चित्र के सामने आपको, ठीक है, रोज इस काम को करना है, क्योंकि रोज आप नहा धोकर के पूजा करते ही करते हैं, तो पूजा करते समय आपको इस काम को करना है। क्या करना है, आपको केसर लाना है, केसर मार्केट से रोज माता लक्ष्मी को केसर का तिलक लगाना है। यदि आप माता लक्ष्मी को रोज केसर का तिलक लगाते हैं तो माता लक्ष्मी के विशेष कृपा आपके ऊपर पड़ती है और माता लक्ष्मी ना चाहते हुए भी आपके जीवन में धन लक्ष्मी माता खुद जो उनको आना ही पड़ेगा। इतना खतरनाक है केसर का उपाय। इस वजह से आप सभी भक्त केसर के इस कारगर उपाय को जरूर ही करें। कम से कम एक महीना, दो महीना, छह महीना यदि आप इन उपायों को करते हैं तो हंड्रेड परसेंट इसका प्रभाव आपके जीवन पर दिखाई देंगे। दूसरा नंबर का उपाय है, आप बरगद का पेड़ तो देखे ही होंगे, अगल बगल जिसको बट वृक्ष भी बोला जाता है। बरगद और पीपल दोनों में अंतर होता है। बरगद का पेड़, बट वृक्ष जिसकी जटाएं बहुत लंबी लंबी होती है, सोर जिसको बोलते हैं, सोर ऊपर से जटाएं निकलती है, नीचे तक चली आती हैं, उसी को तो बरगद कहा जाता है। तो आपको ध्यान से इस काम को करना है, बरगद के पेड़ का काम करना है। जब आपको जीवन में बहुत अधिक पैसों की तंगी रह गई हो और यदि आप चाहते हैं कि अचानक धन की प्राप्ति हो जाए ताकि आपकी समस्याएं खत्म हो जाए, यदि आप बरगद के पेड़ के नीचे इस उपाय को करते हैं तो अचानक धन की प्राप्ति का योग बनता है। लेकिन कैसे करना है, इन उपायों को पहले ध्यान से समझिए। बरगद की जो जटाएं लटकी हुई थी, जो पुराना बरगद का पेड़ होता है जिसको सोर कहा जाता है, तो जो पुराने जटाएं लटकी रहती हैं, आपको अकेले जब आप इस उपाय को करें तो कोई देखे नहीं, ठीक है। आपको कोई एक जो है जटाओं को चूज कर लेना है जो आप जटाओं को हमेशा याद रख सके। कोई एक जटाओं को लेकर के, ठीक है, जो लटके रहते हैं उसमें आपको गांठ देना है। लेकिन जब आप गांठ देते हैं उसमें आपको भगवान से प्रार्थना भी करना है और आपकी जो कुछ भी मनोकामनाएं हैं उसको बोलना है और गांठ मार के चले आना है। रोज आपको विधिवत से सुबह उठ करके आप अपने घर में पूजा करते हैं, पूजा पाठ भी करना चाहिए और पूजा पाठ करते रहना और भगवान से भी अपनी इच्छाओं को बोलते रहना। जब तक उसको बोलना है तब तक आपकी वो इच्छाएं, आपका काम पूरा नहीं हो जाता और बहुत जल्द ही आपका वह मनोकामना पूरी हो जाएंगी। और जैसे ही आपकी मनोकामनाएं पूरी हो जाती, जो अचानक धन की जब प्राप्ति हो जाती है तो आपको फिर से जा कर के उस बट वृक्ष के जो शोर है, जटाएं, उसमें आपने गांठ बांधा था उसको खोल देना है। नहीं खोलेंगे तो इसका दुष्परिणाम आपके जीवन पर पड़ने लगेगा। आप इस उपाय को एक बार करके देखिए, एक महीना भी नहीं लगेगा, इसका परिणाम बहुत ही जल्दी आपके जीवन पर दिखाई देने लगेगा। तीसरा नंबर का जो उपाय है, आपने अधिकतर तो पीला हल्दी देखा ही होगा, पीला हल्दी। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको पीला हल्दी का उपाय नहीं बताऊंगा, आपको मैं काली हल्दी का उपाय बताएंगे। आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि काली हल्दी, जी हाँ, यदि जहां पर जो किराना शॉप होता है, यदि बड़ी शॉप हो गई वहां पर बोलिए काली हल्दी, तो वहां पर भी आपको काली हल्दी मिल जाएगी। आप गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं काली हल्दी। यदि काली हल्दी का उपाय यदि आप करते हैं तो हंड्रेड परसेंट है यदि आप काली हल्दी का उपाय करते हैं तो हंड्रेड परसेंट के साथ मैं कह सकता हूँ कि यह उपाय कारगर है। आपके जीवन में धन संबंधी समस्याएँ खत्म हो जाएंगी। इसको आपको करना है, कैसे करना है ध्यान से पहले समझिए। आपको लेना क्या, एक काली हल्दी की गांठ लेना है, ठीक है, काली हल्दी की गांठ लेना, उसके बाद से आपको सिंदूर लेना है, सिंदूर लेना और एक रुपये का सिक्का लेना है। यदि आपके पास चांदी का सिक्का हो तो और ही बेहतर है, ठीक है। काली हल्दी की एक गांठ, सिंदूर और एक चांदी का सिक्का, नहीं तो नॉर्मल एक रुपये का सिक्का, इन सब चीज़ों को आपको लेकर के एक लाल रंग के कपड़े पर बिछा करके रख कर और इसका एक पोटली बना लेना है, ठीक है। इस पोटली को बना करके आपको अपने घर के पूजा स्थान पर बैठ जाता है, माता लक्ष्मी के सामने वहां पर बैठ करके आपको इसके धूप दिखाना है और विधिवत आपको जैसे माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं वैसे इसका भी पूजा करना है माता लक्ष्मी मान करके, ठीक है। और इसको 24 घंटा के लिए उसी स्थान पर रख देना है, मंदिर में ही। 24 घंटा के बाद यदि आप इसको उठाकर अपने घर के तिजोरी में रख दीजिए, अपने घर के गल्ला भंडार में रख दीजिए, जहां पर भी आप पैसे रखते हो उस जगह पर रख दीजिए, क्योंकि 24 घंटा रखने के बाद यह सिद्ध हो जाता है और इसमें माता लक्ष्मी की दैवी शक्तियां समाहित हो जाती है। और जब वो अपने तिजोरी में रखेंगे तो माता लक्ष्मी की आशीर्वाद उसमें लग गई है, जिसकी वजह से आपके तिजोरी में अन्न धन भंडार हमेशा ही भरा रहेगा, पैसों की कभी कमी नहीं हो सकती है। चौथा नंबर का उपाय है, आपको माता लक्ष्मी के मूर्ति के साथ ही करना है। यदि चित्र है या घर के बगल में कहीं मूर्ति है तो बड़ी अच्छी बात है। आपको क्या लेना है, मोती शंख चूड़ लेना है, ठीक है, ध्यान से समझिए। मोती शंख चूड़ लेकर के और जल लेकर के आपको माता लक्ष्मी के मंदिर में चला जाना है और वहां पर जाने के बाद आपको जल में उस मोती शंख चूड़ को मिला देना है और माता लक्ष्मी का अभिषेक करना इसी जल से। रोजाना यदि आप अपने घर के मंदिर में भी यदि कर देते हैं, घर का जहाँ पर पूजा स्थान होगा वहाँ पर यदि आप रोजाना काम करते हैं तो बहुत जल्दी, कम से कम दो हफ्ता भी नहीं लगता है और धन की समस्या आपका धीरे धीरे समाप्त होने शुरू हो जाती है। और यदि आपने कम से कम साल भर भी कर दिया तो माता लक्ष्मी की साक्षात कृपा आपके ऊपर बरस पड़ती है और आपके जीवन में धन दान की कभी कमी नहीं हो सकती है, ठीक है। यदि आप इसके साथ साथ चाहें तो माता लक्ष्मी की पूजा करते ही करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ यदि आप भगवान विष्णु को दाहिनी शंख से, ठीक है, बस अब देखिए बायां शंख होता है, बायां साइड में पकड़ने वाला होता है, आपको दाहिनी शंख से आपको भगवान विष्णु को यदि आप स्नान कराते हैं तो भगवान विष्णु तथा माता लक्ष्मी की भी विशेष कृपा आपके ऊपर से पड़ती है और आपके जीवन में धन धान आने से कोई नहीं रोक सकता। अगला जो उपाय है ध्यान से समझिएगा, आपको माता लक्ष्मी के सामने आसन लगाना है, लेकिन आपको पता होगा कि हमेशा माता लक्ष्मी कमल पर ही विराजमान करती हैं, तो माता लक्ष्मी का आसन तो कमल पर होता है, लेकिन आपको अपने घर के पूजा स्थान पर बैठ जाना है और माता लक्ष्मी के सामने आपको पूजा अर्पित करना है और एक आपको कमल गट्टे की माला, आप किराना शॉप पे जाइए, अच्छे बड़े किराना शॉप पे जाइए, वहाँ पर कमल गट्टे की माला यदि आप मांगेंगे तो वहाँ से मिल जाएगी। तो कमल गट्टे की माला को ले करके माता लक्ष्मी को अर्पित कर देना है या उनके मूर्ति पर अर्पित कर देना है। यदि घर में है तो घर में ही अर्पित करें, घर के बगल में अगर मंदिर है तो मंदिर में अर्पित करें। आप इस उपाय को एक बार करके देखिए, हंड्रेड परसेंट ही कारगर उपाय है। कमलगट्टे वाला तो बिल्कुल ही अचूक उपाय है। उसके साथ साथ यदि आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी को तुरंत प्रसन्न करना चाहते हैं, बहुत ही जल्दी आप उनको प्रसन्न करना चाहते हैं, तो आप जो कमलगट्टे का माला है, कमलगट्टे के माले से रोज 108 बार माता लक्ष्मी के बीज मंत्रों का आप जाप करिए। माता लक्ष्मी ना चाहते हुए भी घूम घूम करके आपके घर पर आना ही पड़ेगा। आपके घर की जो तिजोरी है उनको भरना ही पड़ेगा। ऐसा होता है कमलगट्टे का बीज का माला का शक्ति। कमलगट्टे का बीज का जो माला होता है ना, बहुत ही खतरनाक होता है, बहुत ही खतरनाक। इस वजह से कमलगट्टे की माला माता लक्ष्मी को जरूर ही अर्पित करना चाहिए और उसी से आपको माता लक्ष्मी के बीज मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए। आपके घर में धन धान की कभी कमी नहीं हो सकती है। तो आज की इस वीडियो में मैंने लगभग आपको छः से सात तरीके बताए हैं और यह तरीका सब के सब एक से एक बढ़ के कारगर है, सब माता लक्ष्मी के ही कारगर उपाय हैं। यदि आप इन उपायों को करते हैं तथा माता लक्ष्मी भगवान विष्णु पर आपको भरोसा है तो यकीन मानिए आपके जीवन में बहुत जल्द ही धन की समस्याएं खत्म हो जाएंगी और आप भी एक जो अमीर करोड़पति जो बनने का सपना साकार हो जाएगा और सुखी चैन से आप अपने जीवन का गुजार सकेंगे।